अच्छा तो आपको ऐसे कितने ऐसे लोग हैं जो अपना बिजनस शुरू करना चाहते हैं और आप मेंसे कितने ऐसे लोग हैं जो यह सोच के बिजनस नहीं शुरू कर पा रहे कि कहीं लॉस हो गया तो क्या करेंगे क्योंकि जादा तर बिजनस में क्या होता है कि आप बिजनस बनना शुरू होता है और वो भी आपको काफी जादा उसके लिए मशक्कत करना पड़ता है, काफी इंतजार करना पड़ता है, ऐसे में कई सारे ऐसे लोग हैं जो इसी डर से घर में बैठ जाते हैं कि भई, नुकसान कौन जलेगा, इतना तो है नहीं, मतलब खाएंगे क्या निचोड़ेंगे क्या, तो ऐसे में कई ऐसी अब सरकार की तरफ से ऐसे जॉब्स मैं बोलूँगी, ऐसे जॉब्स हैं, ऐसे बिसनस हैं, जिनके जरीए आप पहले दिन से ही कमाई करना शुरू कर सकते हैं, हैरानी हो रही है ना, जब मुझे भी ये पता चला था, तो मैं भ लिए आपको डाक विभाग से जुड़ना है, अब आप सोच रहे होंगे कि बही डाक विभाग से जुड़ने की क्या जरूरत है, आजकल तो चिठियों का भी फैशन नहीं है, आजकल तो इमेल के जरीए बात होती है, वोटसेप के जरीए बात होती है, इस तरह से यूट्य कीजिए अच्छा लगे तो लाइक कीजिए कोई भी सवाल हो कोई भी शंका हो कमेंट बॉक्स पे लिखिए तो चलिए शुरुवात करते हैं कि किस तरह से डाग विभाग से जुड़कर आप अपना बिजनस शुरू कर सकते हैं और पहले ही दिन बिना नुकसान उठाए बिना इंडियन पॉस्ट ओफिस के फ्रेंचाईजी लेने के लिए आवेदन कर सकता और पूस्ट और यानि डार्ग विभाग की आउत्लिट अपने राज्य या शेहर में शुरू कर सकता है तो जो भी अपनी फ्रेंचाईजी लेना चाहते हैं अपने राज्य अपने क्षेता में ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ आपको कुछ चीजें फॉलो करनी है इसका पूरा प्रोसेस क्या है किस तरह से आपको यह फ्रेंचाइजी मिल सकती है वो हम आपको बता देते हैं हाला कि selection process के तहट selected applicants को ही office की franchisee दी जाएगी और ये selection franchisee देने से जुड़े हुए नेमों और योगिता के आधार पर किया जाएगा डाग विभाग दवारा हर शहर में डाग सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए दो तरह के franchisee दी जा रही है जिनमें से एक franchisee counter service से जुड़ी है जिसे outlet franchisee भी कहते हैं और दूसरी postal agent से जुड़ी है इन दोनों प्रकार की franchisee को लेने के लिए डाग विभाग दवारा अलग-लग नियम और qualification निर्धारित की गई है डाग विभाग franchisee outlet counter service से जुड़ी franchisee उन्हीं को दी जाएगी जिन राज्यों में डाग विभाग द्वारा डाग सेवाएं उपलाब्ग नहीं कराई जा सकती दरसल भारत में ऐसे कई शहर और इलाके हैं जहां पर डाग घर नहीं है अब outlet franchisee की विशेशताओं पर भी नज़र डाल लीचे डाग विभाग के तहर दी जाने वाली franchisee में केबल counter सेवाई हूं पलग्त करवाई जाएगी जबकि वितरण और संचरण की जम्मेदारी post विभाग के माध्यम से जारी रहेगी इस franchisee का model के वर शेहर के तेजी से विकाशिर क्षित्रों में जैसे की महानगरों और उनके आसपास के कस्पों में लागू किया जाएगा लेकिन आप इस गलत फहमे में बिल्कुल मत रहिएगा कि एक बार आपने franchisee ले ली तो आपको अब कुछ नहीं करना ऐसा नहीं है अगर आप franchisee लेते हैं तो डाग विभाग द्वारा साल में दो बार इसका review लिया जाएगा इसमें से पहला review franchisee खुलने के 6 महीने के बाद होगा और दूसरा अगले 6 महीने में पूरा किया जाएगा फाइनल review में अगर franchisee का कारे सही पाया जाएगा तो उस franchisee की अवधी को बढ़ा दिया जाएगा आपकलिट franchisee के तहट आपकी कमाई कमिशन पर आधारित होगी यानि जो सामान आप सेल करेंगे उस सामान को बेचने पर निर्धारित की गई कमिशन आपको दी जाएगी और ये कमिशन ही आपकी income होगी फ्रेंचाइजी के तहट मिलने वाली कमिशन पोस्ट विभाग द्वारा उनके समानों के बिखने के बाद जो कमिशन दी जाएगी उसको जड़ा तस्वीरों के सरी आपको समझाने की कोशिश करते हैं पंजुक्रित आर्टिकल की booking पर तिन रुपए स्पीड-अर्टिकल की booking पर पांच रुपए कमिशन मिलता है वहीं हर महीने 1000 से जादा रजिस्ट्री या स्पीट पोस्ट आर्टिकल पर 20% अतिरेक्त कमिशन मिलता है डाक कर टिक्टों, डाक स्टेशनरी और मनी ओर्डर के फॉर्म की बिकरी पर बिकरी राशी का 5 प्रतिशन और रिटेल सर्विस पर 40% कमिशन मिलता है अब ये भी जाना बहुत जरूरी है कि इसके तहट आप कौन सा सावान बेच सकते हैं स्टांप और स्टेशनरी का सावान, ए-governance प्रोजेक्ट, पंजिकरित आर्टिकल, स्पीट पोस्ट आर्टिकल, बिल, टेक्स, कलेक्शन का काम, पेमेंट सर्विसेज, बिसनस और पोस्टल लाइफ इंशिरेंस, बिसनस अब फ्रेंचाइजी लेने में आने वाला खर्च, अब फ्रेंचाइजी लेने में एक से दो लाग का खर्च आ सकता है, इसके अलावा जिनका सेलेक्शन होगा, उनको भी सेक्यॉरिटी के तौर पर कुछ पैसा जमा कराना होगा अब बात आती है कि इस फ्रेंचाइजी को ले कौन सकता है, यानि इसका क्राइटीरिया क्या है, तो अगर हम उम्र की बात करें, तो उम्र के लिहाज से आपकी मिनिमम आयू जो है, उम्र जो है, अठारा साल होनी चाहिए, और मैकसिमम आप जितने भी साल के हों चलेगा दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है, दूसरा क्राइचीरिया ये है कि आप आठवी पास होने चाहिए कोई भी व्यक्ति इस तरह के फ्रेंचाइजी लेने के लिए आवेदन करने के लिए योग्य है, यानि अगर कोई व्यक्ति किसी तरह का व्यफसाय करता है, तो भी वो फ्रेंचाइजी लेने के लिए योग्य है, हाला कि ये फ्रेंचाइजी शेहरी ग्रामीन और नए आगा वामी शहरी टाउंशिप में दी जाएगी कोई भी संगठन जैसे की कॉलेज पॉलिटेक्निकल विश्विदाल्य प्रोफेशनल कॉलेज भी पोस्ट ऑफिस की फ्रेंचाइजी लेने के लिए अप्लाय कर सकता है लेकिन यदि आपके परिवार का कोई सदस से आपके इलाके के डाइक विभाग की डिवीजन में कारे करता है तो आप उस एरिया की फ्रेंचाइजी लेने के लिए अप्लाय नहीं कर सकते अगर कोई इंडिविजुल इस फ्रेंचाइजी के लिए आवेधन करता है तो उस व्यक्ति के साथ फ्रेंचाइजी लेने से जुड़ा समझोता किया जाएगा वहीं अगर किसी संगठन द्वारा फ्रेंचाइजी लेने के लिए अवेधन किया जाता है तो उस संगठन के प्रमुक के साथ इस समझोता किया जाएगा डार्क विभाग के लिए अवेधन कैसे करें? फ्रेंचाइजी लेने के लिए आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा और ये फॉर्म आपको पोस्ट ओफिस की ओफिशिल वेबसाइट पर मिल जाएगा वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में भी दिया गया है लेकिन अगर किसी वज़ा से आप फॉर्म डाउनलोड नहीं कर सकते तो पोस्टल डिविजन ओफिस जाकर फ्रेंचाइजी से जुड़ा हुआ फॉर्म आप ले सकते हैं इस फॉर्म में आवेदन करने वाले व्यक्ति का नाम राश्ट्रिता जिस स्थान पर वो फ्रेंचाइजी का कारे करना चाहता है उसके घर का पता जानकारी आधी बढ़नी होगी सभी जानकारियां भरने के बाद आपको ये फॉर्म उस एरिया के पोस्ट डिविजनल ओफिस के डाक विभाग के सुप्रीडेंटन के पास जमा करवाना होगा जिस एरिया में आप अपनी फ्रेंचाइजी खोलना चाहते हैं फॉर्म के साथ आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स की भी जरूर पड़ेगी जैसे आपका जन्तिती का प्रमान पत्र, बर्थ सर्टिफिकेट, पैन कार्ड, घर के पते से जुड़े कुछ डॉक्यूमेंट्स इसलिए आप अपने फॉर्म से पहले इन सभी डॉक्यूमेंट्स की फोटो कॉपी करवाल हैं साथ ही ये डॉक्यूमेंट्स आपको फॉर्म के साथ लगाने होंगे किस तरह से होगा चैर जिस एरिया क्या फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं उस एरिया के कुछ अधिकारी ही आपका सेलेक्शन करेंगे कैसे? देखिए एरिया के समंद्र डिविजनल हेट को ASP, SDI द्वारा एक रिपोर्ट सौंपी जाएगी और उस रिपोर्ट के आधार पर डिविजनल हेट उस व्यक्ति का सेलेक्शन करेगा जो व्यक्ति फ्रेंचाइजी लेने के लिए काबिल होगा नोटिफिकेशन के मताबिक ASP, SDI द्वारा पोस्ट ओफिस के डिविजनल हेट को ये रिपोर्ट आप्लिकेशन में भरी गई जानकारी के आधार पर दी जाएगी जिस व्यक्ति का सेलेक्शन डिविजनल हेट द्वारा किया जाएगा उस व्यक्ति को Memorandum ох Agreement पर साइन करना होगा Memorandum of Agreement में उस व्यक्ति के अलावा दो गवाहों द्वारा भी सांन किया जाएगे इसलिए आप Memorandum of Agreement पर Sign करने से पहले अच्छे से पढ़ने Agreement पर Sign करने के बाद आपको Franchisee मिल जाएगी हालांकि Franchisee शुरू करने से पहले आपको Post Office में किस तरह से कारे किया जाता है इससे जुरी जानकारी ट्रेनिंग दी जाएगी जो लोग Franchisee लेने के लिए आवेदन करेंगे उनमें से उन लोगों को ही Performance दिया जाएगा जो की Dark Pension भूगी होंगे आवेदन करने वाले वक्तियों में से जिनको कंप्यूटर का अच्छा ज्यान होगा जो कंप्यूटर से विधाय प्रदान करने में सक्षम होंगे उनको भी Franchisee देने में प्रेफरेंस दी जाएगी Franchisee से जुरी Training Franchisee लेने वाले को इससे जुरी तमाम बातों को बताया जाएगा जानकारी दी जाएगी यानि कि एक Training दी जाएगी उस Training के बाद ही वो व्यक्ति ओफिशिल तोर पर उस Franchisee को संभालेगा अब ये Training किस तरह की होगी, कब होगी, कहां होगी ये आप देखिए अगर ये Training किसी और शहर में दी जाती है तो इस Training के लिए उस शहर में जाने और रहने का खर्चा पोस्ट ओफिस की ओर से नहीं दिया जाएगा फ्रेंचाइजी से जुड़ी सारी Training शेत्र के सबडिविजनल इंस्पेक्टर द्वारा दी जाएगी और Training देते समय अगर किसी व्यक्ति का प्रदर्शन सही नहीं पाया जाएगा तो उसकी दी गई फ्रेंचाइजी का अनुबंद खत्म कर दिया जाएगा यानि जो भी व्यक्ति ये Training लेने जाएगे उन्हें Training लेते समय अपनी Performance अच्छी रखनी होगी Training के दौरान फ्रेंचाइजी शिरू करने वाले व्यक्तियों को बताया जाएगा कि किस तरह से Post Office में कारे किया जाता है उत्पादों, सेवाओं, बेसिक प्रोसीजर और परिसर की देखबाद किस तरह से की जाती है ये Training पास करने के बाद फ्रेंचाइजर अपनी फ्रेंचाइजी शिरू कर सकेंगे इन सब के अलावा, जिन भी लोगों द्वारा फ्रेंचाइजी शिरू की जाएगी उनके आउटलेट पर जाकर समय समय पर पोस्टल डिपार्टमेंट के इंस्पेक्टर द्वारा मॉनिटरिंग की जाएगी और देखा जाएगा कि उनके आउटलेट पर सही तरह से काम हो रहा है या नहीं इसलिए जिन भी लोगों को पोस्ट आफिस की फ्रेंचाइजी दी जाएगी उन लोगों को सही से काम करना जरूरी है क्योंकि अगर मॉनिटरिंग के दौरान इंस्पेक्टर द्वारा पाया जाता है कि आपकी आउटलेट में सही तरह से काम नहीं हो रहा है तो आपके खिलाफ आक्शन लिया जाएगा इंस्पेक्टर द्वारा ये मॉनिटरिंग हर महीने की जाएगी और कुछ समय बाद पोस्टल डिपार्टमेंट द्वारा एलेक्ट्रोनिक के जरिये भी निश्चित रूप से निगरानी की जाएगी तो दोस्तों जैसे कि हमने आपको वीडियो के शुरुआत में ही बताया था कि ये दो तरह की फ्रेंचाइजी होती है एक तुरा की फ्रेंचाइजी की बात आज इस वीडियो के जरीर हमने कर ली अब रहती है दूसरी फ्रेंचाइजी की बात तो इतना excited मत हुए थोड़ा सा सहीम रखे क्योंकि इसकी बात हम करेंगे दूसरे वीडियो में तो दूसरे वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए मुझे दीजी जाजत और हाँ अब अपने डर को खत्म कर दीजिए कि कितना पैसा लगेगा नुकसान होगा के मुनाफ़ा क्योंकि किसी भी बिजनस को शुरू करने के लिए रिस्क लेना पड़ता है हाँ मैं ये जरूर जानती हूँ कि रिस्क लेने से हर कोई घबराता है लेकिन डेरिंग जिसको कहते हैं कि आपको हिम्मत करनी पड़ती है तब ही आपके कहीं अपना हाथ हासमा सकते हैं तो आप ये तो नहीं कहूंगी कि आज ही कोई फैसला लेजिए लेकिन हाँ हमारे वीडियो आपको समय समय पर ये जानकारी देते रहेंगे कि किस तरह का बिजनस किस तरह का लोन और किस तरह का वेफसाए किस दोर में शुरू आप कर सकते हैं तब तक के लिए इजाज़त नमस्कार